आपको पता है मैं लाइव आके ट्रेड करता हूँ। क्या आप जानना चाहते हैं कि लाइव बैठ के मैं कैसे सिग्नल जनरेट करता हूँ, कैसे सिंपली वन कैंडलस्टिक यानी कि एक कैंडल को यूज करते हुए मैं लाइव ट्रेड करवा रहा होता हूँ और कैसे लोग हज़ारों डॉलर अर्न कर रहे होते हैं लाइव स्ट्रीम के दौरान ही, और लोग वाह वाह कर रहे होते हैं और हम लोग भी खुद अपनी ट्रेडिंग से प्रॉफिट बना रहे होते हैं। तो आज मैं आपको एक सिंपल वन कैंडलस्टिक यूज़ करके एक ऐसा ट्रिक बताऊंगा कि मेरी पर्सनल रेसिपी शेयर करूंगा जिसको आप यूज़ करके बहुत अच्छा प्रॉफिट बना सकते हैं। वीडियो इन्फॉर्मेशन से भरपूर होने वाली है, नॉलेज से भरपूर होने वाली है। वीडियो का एक सेकंड में मिस किया तो कोई स्ट्रैटेजी आपको समझ नहीं आएगी। सो आज मैं आपको पर्सनल ट्रेडिंग की स्ट्रैटेजी शेयर करने वाला हूँ और स्ट्रैटेजी को जादू मंत्र नहीं होने वाला, बहुत ही ज़्यादा सिंपल स्ट्रैटेजी है। सिंपल एक कैंडल का इस्तेमाल करके मैं आपको ट्रेडिंग से प्रॉफिट बना के दिखाऊंगा। तो वीडियो स्टार्ट करते हैं। My name is Raheel Nawaz, welcome to Forexustaad.com। तो कैंडलस्टिक एक ऐसी स्ट्रेटजी है, ये कैंडलस्टिक के मैंने बुक भी पढ़ी हुई है, मैंने उसको बहुत ज़्यादा रीड भी किया हुआ है और मैं अपनी जो ट्रेड्स है वो ज़्यादातर मैं कैंडलस्टिक के ऊपर ही कर रहा होता हूँ। इसलिए मैंने सोचा कि आज मैं आपको वो सिखाता हूँ जिससे मैं इस्तिफ़ादा हासिल कर रहा हूँ, आप क्यों नहीं इस्तिफ़ादा हासिल कर रहे। और दूसरी चीज़ ये है कि मैंने इसमें खुद अपनी इन्वेंशन की हुई है, क्योंकि आप जब किसी चीज़ को सर्टन लेवल से ज़्यादा पढ़ते हो और उसके ऊपर प्रैक्टिस करते हो, फिर आप इस लेवल पे पहुंच जाते हो कि आप अपनी इन्वेंशन करते हो। तो आज की इस वीडियो में मैं वही आपको दिखाना चाह रहा हूँ। मास्टर इन Technical Analysis का एक मेरा कोर्स है, उसी का एक पार्ट है जो मैं आपके लिए आज गिफ्ट कर रहा हूँ। सो कैंडलस्टिक क्या है, कैसे काम करती है, उसको किसने इन्वेंट किया, वो बड़ी लंबी चौड़ी वीडियोस होती हैं और काफ़ी ज़्यादा लोगों ने वो उसके ऊपर वीडियोस बनाई भी हैं। आज मैं सिर्फ एक चीज़ के ऊपर काम करूँगा और एक ही चीज़ आपको सिखाऊंगा, डोजी। अब आप बोलेंगे कि डोजी तो एक ऐसी चीज़ है जो आम यूट्यूब पे पड़ी हुई है और डोजीज तो बड़ा एक कॉमन कैंडलस्टिक का पैटर्न है। My dear friend, बिल्कुल सही समझे हैं आप। डोजी एक बहुत ज़्यादा कॉमन और बहुत ज़्यादा ईजी सिंगल Candlestick Pattern है, लेकिन आज मैं डोजी की मदद से आपको ट्रेड करना भी सिखाऊंगा और आज मैं आपको सिखाऊंगा कि डोजी के अंदर मैंने खुद क्या इन्वेंट किया है और डोजी किस तरह से एक बहुत पावरफुल कैंडलस्टिक का पैटर्न है जिसका हमें इस्तेमाल सही तरीके से आता ही नहीं है। तो मैंने किस तरीके से डोजी के ऊपर अपनी स्ट्रेटजी बनाई हुई है वो भी आपके साथ शेयर करूंगा। सो, सबसे पहले हम ये समझ लेते हैं कि डोजी होती क्या चीज़ है। डोजी एक ऐसी चीज़ है जिसके अंदर सप्लाई एंड डिमांड बहुत ज़्यादा होती है, और मार्केट बहुत ज़्यादा फ्लक्चुएट कर रही होती है, लेकिन जो एंड रिजल्ट है वो जहाँ से मार्केट स्टार्ट हुई होती है वहाँ पर आके क्लोज होती है। ऐसी कोई भी कैंडल उसको आप डोजी बोलेंगे। सो डोजी की एक सिंपल सी मैंने आपको एक डेफिनेशन बता दी कि अप साइड पे भी डाउन साइड पे भी एक लंबी चौड़ी विक होगी। और या आप ये भी दूसरे लफ्ज़ों में कह सकते हैं कि डोजी एक ऐसी कैंडल्स पैटर्न है या एक, एक ऐसी कैंडल है जिसके अंदर बॉडी बहुत छोटी होती है और उसके अंदर हाई और लो बहुत बड़े होते हैं, ठीक है। तो इसको भी डोजी कहते हैं। खैर अब मैं आपको बताता हूँ कि डोजी के अंदर टाइप्स कितनी हैं। डोजी के अंदर माय डियर फ्रेंड आपको चार टाइप्स मिलती हैं और ये बहुत ज़्यादा फेमस हैं और यूजुअली लोग एक ही डोजी कैंडल को जानते हैं, आ, लेकिन हम आपको डोजी की तीन और टाइप्स भी पढ़ाएंगे ताकि जो मैं आपको अपनी स्ट्रेटजी देना चाह रहा हूँ या जो मैंने इन्वेंट किया है डोजी की मदद से अपना पैटर्न, वो आपको सिखा सकूँ। तो डोजी सिंपल एक डोजी होती है जिसको हम लो लॉन्ग लेजेंड डोजी भी कहते हैं। ये देखें जी, ये एक सिंपल लॉन्ग लेजेंड डोजी है जिसके हाई भी हैं, लो भी हैं और सेंटर में क्लोजिंग है। एक होती है कि कैंडल में सिर्फ और सिर्फ डाउन साइड पे मूव हुई है, अप साइड पे नहीं हुई है, तो उसको हम कहते हैं ड्रैगन फ्लाई डोजी। ये देखें, और मार्केट ने क्लोजिंग वापस ऊपर जाके दी है। एक होती है ग्रेव स्टोन डोजी और एंड पे आती है फोर प्राइस डोजी जिसके अंदर मार्केट ओपन हुई, वहीं पे हाई लगाया, वहीं पे क्लोज लगाया, वहीं पे क्लोज हो गई। तो ये एक सिंपल, तो इस अंदर मैं आपको ये नहीं समझाना चाह रहा डोजी कैंडल क्या है, डोजी कैंडलस्टिक की पैटर्न्स क्या होते हैं, उनकी तारीख क्या है, वो नहीं समझाना चाहता। मैं डायरेक्टली आपको चार्ट पे लेके जाना चाह रहा हूँ और आपको प्रैक्टिस करवाना चाह रहा हूँ। ये मैंने एक्सनेस का वेब टर्मिनल यूज़ यूज़ करता हूँ। ये मैंने इसलिए आपको दिखाना है आज क्योंकि इसमें आपको एक स्ट्रेटजी भी मैं सिखाना चाहता हूँ, इसी के ऊपर वो इस्तेमाल होगी। ये ट्रेडिंग व्यू की तरह ही होता है एक्सनेस का वेब टर्मिनल जो कि एक्सनेस का अपना है। सो, हमारे पास जो कल की कैंडल है, आज जब मैं ये वीडियो बना रहा हूँ इससे प्रीवियस जो कैंडल है 26 अगस्त की, वो एक डोजी कैंडल है। ये देख लें आप, आपको नज़र आ गई होगी। तो इसलिए दूसरी बात यह है कि यहाँ पे एक्सनेस का वेब टर्मिनल इस्तेमाल करने के पीछे एक और राज है कि आपको फ्री सिग्नल मिलते हैं आपके चार्ट पे ऑटोमेटिकली ड्राइंग। वो मैं आपको वीडियो के एंड पे बताऊंगा, वीडियो पूरी एंड तक देखिएगा। सो, यहाँ पे क्यों हम कर रहे हैं प्रैक्टिस, इसलिए भी कर रहे हैं कि अलग अलग जब ब्रोकर्स या अलग अलग एम टी फोर्स के ऊपर आपको कैंडल्स की अलग अलग शेप्स नज़र आती हैं, तो मैं एक्सनेस को इसलिए आपको प्रेफर करूंगा कि यहाँ पे आपको वही पैटर्न मिलेंगे जो कि ऑथेंटिक हैं। तो एक्सनेस का वेब टर्मिनल बहुत अच्छे तरीके से हम यूज़ कर रहे हैं और उसको बहुत अच्छे तरीके से उसके ऊपर पैटर्न्स का प्रॉफिट हो रहा है। अच्छा जी, डोजी बनी है। अब डोजी का असूल ये है कि जब ये डोजी बनती है उसकी अगली कैंडल भी डाउन साइड पे क्लोज होगी, उसकी कंफर्मेशन हो जाएगी। अगर ये सेल की कैंडल क्लोज होती है तो उसके बाद हम सेल ऑर्डर लेंगे और हम सेल करेंगे, ठीक है। ये एक सिंपल डोजी का असूल है। लेकिन यहाँ पे मैं आपको ट्रिक पार्ट बताता हूँ जो मैंने इन्वेंशन की है, वो बताता हूँ आपको। ट्रिक पार्ट ये है जो मैं यूज़ करता हूँ वही आप यूज़ कीजिएगा। अगर एक डोजी की जगह दो डोजीज बन जाएं तो फिर क्या होगा?
जी हाँ my dear friend, मैंने एक कैंडलस्टिक का पैटर्न इन्वेंट किया है जिसको मैंने नाम दिया है दो Talwar Candlestick Pattern का। दो Talwar Candlestick Pattern आज मैं टीच करूंगा और आपको उसकी एग्जांपल्स भी दिखाऊंगा। तो दो Talwar Candlestick Pattern कैसे काम करता है वो देखते हैं हम। ये देखें, ये टाइम फ्रेम एच वन का है। यहाँ पे आप आ जाएं और यहाँ पे देखें तो आपको दो डोजीज नज़र आ जाएंगी और मार्केट ने काफ़ी ज़्यादा लो लगाया है और ऊपर ही जाके क्लोजिंग दी गई है। तो इसका मतलब ये है कि मार्केट बुल रन के कंट्रोल में है, मायर मार्केट बायर के कंट्रोल में है। आल दो कि इतनी परफेक्ट डोजीज नहीं है, लेकिन इसमें आपको डाउन साइड पे काफ़ी ज़्यादा बड़ी विक्स नज़र आएगी, जिसको मैं अपनी लैंग्वेज में कैंडल स्टिक की टांगे बोलता हूँ। तो ये आपको तलवारें दो नज़र आ रही हैं, जिसके बाद मार्केट देखें कितने अपसाइड पे अपसाइड पे गई, कितना ज़्यादा अपसाइड पे गई है। मैं आपको इसकी कुछ और एग्जांपल्स भी दिखाता हूँ और उसके ऊपर ट्रेड्स भी आपको लेके दिखाता हूँ ताकि आपको इस चीज़ चीज़ की समझ आ जाए। ये देखें my dear friend, again day H one का ही चार्ट है और यहाँ पे देखें मार्केट ने आपको अपसाइड पे कितनी ज़्यादा डोजीज बना के दी हैं, एक दो तीन, और उसके बाद मार्केट ने देखें कितना बहुत बहुत बड़ी अप डाउन साइड पे मूव लगाई है। आर ओ आई थ्री फोर आपका हिट हो रहा है आसानी के साथ। तो रिस्क रिवार्ड रेशो अगर थ्री और फोर भी इस्तेमाल करते हैं तो आपको अच्छा प्रॉफिट होगा। लेकिन सबसे अच्छी बात यह है कि ये इंट्रा डे ट्रेडर्स के लिए बहुत ही खूबसूरत स्ट्रैटेजी है, इसमें ये डेवलप होती है, क्योंकि इंट्रा डे में आपको जब डोजी ज़्यादा मिलती हैं आपको प्रॉफिट कमाने के ज़्यादा चांसेस भी नज़र आते हैं। तो मैं आपको यहाँ पे दो तीन एग्जाम्पल्स दिखाता हूँ एम फिफ्टीन के अंदर, जो कि बड़ी खूबसूरती के अंदर प्ले हुई है। और ये गोल्ड का चार्ट है सिर्फ। अगर अच्छा नहीं, हम चार्ट चेंज कर लेते हैं, हम यूरो यूएसडी के ऊपर चार्ट के ऊपर चले जाते हैं। जैसा कि अभी मैं यूरो यूएसडी के चार्ट पे हूँ, एच वन का चार्ट है ये। तो यहाँ पे देखें सिंपली दो डोजीज बनी है, एक की बजाय दो, और उसके बाद मार्केट कैसे फॉल की है और अभी तक गिर रही है मार्केट। अच्छा, मज़े की बात यहाँ पे देखें, यहाँ पे दो डोजीज मज़ीद बन रही हैं, बल्कि तीन डोजीज भी बन जाएंगी। तो ये देखें यहाँ से भी मार्केट फिर प्राइसेस गिरने का ज़्यादा चांसेस है, जैसे ही मार्केट कंफर्म करती है। कंफर्मेशन कहती है कैसे होती है, उसके लिए सिंपल है कि अगली कैंडल जो है वो बेरिश क्लोज हो। अगर ये हम अप साइड पे रेजिस्टेंस पॉइंट पे इनको फाइंड किया है तो, और अगर ये डाउन साइड पे बनती हैं, जिस तरह के आपको एग्जांपल देता हूँ एक डाउन साइड की भी, ये देखें जी, ये भी एक दो Talwar Candlestick Pattern बना हुआ है और उसके बाद मार्केट देखें कितना पंप की गई है। तो अच्छा, ये बनेगा, ये बनेगा सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस पे पैटर्न बनेंगे और डोजीज बनेंगी और वैलिड होती हैं। अक्सर हम लोग कैंडलस्टिक के पैटर्न तो फॉलो कर रहे होते हैं, लेकिन वो सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस पॉइंट पे नहीं बन रहे होते और अनफॉर्चुनेटली हमें सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस पॉइंट लगाने भी नहीं आते। तो इसलिए आप एक्सनेस का वेब टर्मिनल इस्तेमाल कर सकते हैं, जो कि ड्रॉ करेगा automatically support and resistance for you और ड्रॉ करेगा ऑटोमेटिकली सिग्नल फॉर यू। चलिए दिखाता हूँ आपको कैसे। उसके लिए सबसे पहले हम आ जाते हैं डेली के चार्ट पे आ जाते हैं और डेली के चार्ट पे आके यहाँ पे आई के बटन पे प्रेस करते हैं। ये देखिए आई का बटन आपको नजर आ रहा होगा, शो ऑन चार्ट। तो ये आई के बटन पे क्लिक करें तो यहाँ पे पहले ही जो आपको ऑप्शन नजर आ रहा है वो लिखा है सिग्नल। तो आप सिग्नल के ऊपर इसको इनेबल कर दें। मैंने इसको ऑफ किया हुआ था जानबूझ के ताकि आपको नजर आए। तो यहाँ पे देखें कितनी खूबसूरती से इन्होंने हमारे लिए सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस ड्रॉ कर दी है, कितनी खूबसूरती से। नाउ हमें आइडिया हो गया कि मार्केट कहाँ पे खड़ी है और एक एरो का निशान भी नजर आ रहा होगा आपको इफ यू आर नोटिसिंग. ये देखें तो ये बता रहे हैं कि ज़्यादा चांसेस मार्केट के डाउन साइड पे मूव करने के हैं। तो इसका मतलब साफ साफ है कि अगर आप इस वेब टर्मिनल को इस्तेमाल करके ट्रेड करते हैं तो आपकी ट्रेडिंग की स्किल्स इन्हेंस होंगी और आपको फ़ायदा ही होगा। इसके साथ साथ इस टर्मिनल का दूसरा सबसे बड़ा बेनिफिट ये है कि आपको यहाँ पे जो इंपॉर्टेंट इवेंट होने हैं फंडामेंटली और कैलेंडर इवेंट जिसको हम बोलते हैं वो भी यहाँ पे नीचे आपको नजर आ रहे हैं। तो ये देखिए एक सबसे पहला कैलेंडर इवेंट है जी ग्रोस डोमेस्टिक यानी कि जीडीपी का डाटा है, ग्रॉस डोमेस्टिक प्रोडक्ट्स का डाटा है ये। उसके बाद नीचे एक और डाटा आ रहा है जी पर्सनल कंजप्शन का, और एक एक और डाटा आ रहा है जी ये भी कोर पर्सनल कंजप्शन का है मंथ बाय मंथ। अच्छा, आप इसको कैसे शो कर सकते हैं, ये कैसे रिमूव कर सकते हैं, ये देखें लिखा हुआ है इकोनॉमिक कैलेंडर की आपको अपडेट चाहिए या नहीं, तो इसको आप ऑफ भी कर सकते हो और ऑन भी कर सकते हो। और अगर आपको कौन कौन सी न्यूज़ चाहिए, मैंने इसको बोला कि मुझे हाई इंपैक्टेड न्यूज़ ओनली दो। अगर आप मीडियम इंपैक्टेड, लो इंपैक्टेड और उससे भी ज़्यादा लो इंपैक्टेड लेना चाहते हो तो काफ़ी ज़्यादा आ जाती हैं, जो कि चार्ट को ज़्यादा मैसअप करती हैं और चार्ट के अंदर थोड़ा सा गंद टाइप डाल देती हैं। तो मुझे वो रशीट टाइप चार्ट पसंद नहीं होता। तो लो इंपैक्टेड न्यूज़ वैसे भी मार्केट में इतना इंपैक्ट नहीं रखती, तो इसलिए मैंने हाई इंपैक्टेड न्यूज़ ही ओनली यहाँ पे शो करता हूँ। तो इस तरीके से आपको किसी भी सिग्नल ग्रुप को ज्वाइन करने की ज़रूरत नहीं है। आप खुद सिंपली कैंडलस्टिक का एक Doji Pattern, दो Talwar Candlestick का पैटर्न इस्तेमाल करते हुए खुद ही ट्रेड कर सकते हैं। अच्छा, अब फॉर एग्जांपल यहाँ पे मैं आपको करके दिखाता हूँ कि अगर मेरा दो Talwar Candlestick Pattern यहाँ पे बनता है ना रेजिस्टेंस पे, ये रेजिस्टेंस वन और resistance two, it's a more powerful, आय हाय हाय हाय, यहाँ पे बन गया तो इधर से हम मैं सेल करूंगा और मुझे बड़ा अच्छा प्रॉफिट होने के चांसेस हैं। और T P one, T P two, T P three भी यहाँ पे लेवल्स आपको ड्रॉ हुआ पड़ा है, पिवट पॉइंट भी ड्रॉ हुआ पड़ा है। अच्छा, अगर मुझे सेल करना है इमीडिएटली यहाँ से तो मुझे पिवट पॉइंट से सेल करूंगा। ये मेरा पिवट पॉइंट आपको नजर आ रहा है और पिवट पॉइंट पे एंट्री लेना ज़्यादा रिस्क फ्री होता है रेदर देन कि मैं सपोर्ट से सेल करूं। अगर मुझे सेल करना है तो मुझे पिवट पॉइंट या रेजिस्टेंस से सेल करना है, और अगर मुझे बाय बाय करना है तो मुझे सपोर्ट लाइन से या पिवट पॉइंट से बाय करना चाहिए। So my dear friend, that's how that's why I recommend you. और एक स्ट्रेटजी है जो मैंने आज आपके साथ शेयर की है और ये एक्सनेस के वेब टर्मिनल के ऊपर बहुत अच्छे तरीके से वर्क करती है और सिंपल है। आप एक डोजी को पकड़ लें, दो तलवार Candlestick Pattern को पकड़ लें। और एक और चीज़ बड़ी मज़े की है, आप यहाँ पे मूविंग एवरेज लगा लें, वो भी आपको बहुत अच्छा रिजल्ट देगी। लेकिन इस वीडियो को मैं सिंपल ही रखता हूँ और इस स्ट्रेटजी के ऊपर ही let's find out another trades. तो हम बीटीसी के चार्ट पे आ जाते हैं और यहाँ पे आके मैं इसको सिग्नल को ऑन करता हूँ ताकि बीटीसी के चार्ट पे भी सिग्नल मिले। और ट्रेडिंग व्यू के वेब टर्मिनल की तरह इसको राइट क्लिक करके तो मैं चार्ट को ज़रा फ्रेश करता हूँ। मैं डेली के चार्ट पे आ जाता हूँ और यहाँ पे भी देखें कि यहाँ पे भी मुझे जो सिग्नल है वो सेल का मिल रहा है और कितना परफेक्ट सिग्नल दिया है इन्होंने, ज़बरदस्त। यार चेक करो कि वही Doji जो मैं आज आपको सिखा रहा हूँ, एक तलवार, और उसकी कंफर्मेशन भी हो गई है। भाई साहब बहुत ही कमाल की ट्रेड है। और पिवट पॉइंट से आप आज भी सेल कर सकते हो। पिवट पॉइंट क्या है जी, तिरसठ हज़ार सात सौ चालीस, इधर से सेल करो, सपोर्ट वन तक आप टीपी वन रखो, support two TP three and support three TP three होगा हमारा। तो ये तो बहुत आसान हो जाता है ऑटोमेटिकली एक्सनेस वेब टर्मिनल के थ्रू ट्रेड करना। तो यार वीडियो के बारे में कमेंट बताइएगा कि वीडियो आपको कैसी लगी। आ, अगर आपके पास ये वेब टर्मिनल नहीं था तो वेब टर्मिनल ज्वाइन करने के लिए नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया गया, उस लिंक पे क्लिक करके आप अकाउंट बनाएं और आप ये वेब टर्मिनल की फ्री एक्सेस हासिल कर सकते हैं डेमो या रियल अकाउंट के ऊपर, as per your choice. Anyhow आने वाले दिनों में मैं एक्सनेस की वेब टर्मिनल को यूज़ करते हुए आपको वीकली एनालिसिस, एक्सनेस के वेब टर्मिनल को यूज़ करते हुए जिस तरह मैंने आज कैंडलस्टिक पर ट्रेड करना सिखाया है, इसी तरीके से एक्सनेस के वेब टर्मिनल यूज़ करते हुए मैं आपको Chart Patterns भी सिखाऊंगा आने वाले दिनों में। तो चैनल को सब्सक्राइब कर लो, hit the bell icon and also video के बारे में कमेंट दीजिएगा फीडबैक में वीडियो कैसी लगी। अगर आपके कमेंट्स दो सौ से ज़्यादा हुए जो कि फरमाइश करेंगे कि अगली वीडियो आपको चाहिए, तो मैं जल्दी इसी वीक में एक Chart Pattern के ऊपर भी वीडियो बनाऊंगा और मेरा सीक्रेट Chart Pattern भी आपके साथ शेयर करूंगा जो कि वर्क करता है एक्सनेस वेब टर्मिनल पे। तो दो में याद रखें, अगले वीडियो तक ले जाते हैं। अल्लाह हाफिज़, अस्सलाम वालेकुम।